जय श्री कृष्ण दोस्तों, हर हर महादेव। कैसे हैं आप सब? स्वस्थ और सुरक्षित होंगे? दोस्तों, आप कोई भी कार्य नियम से करते हैं, जैसे आज आपने नौ बजे स्नान किया, कल भी नौ बजे ही किया। यदि आपका एक समय होता है हर चीज का, आप भोजन यदि पहले दिन एक बजे कर रहे हैं, दूसरे दिन भी यदि एक बजे ही, मतलब लगभग उसी समय पे कर रहे हैं, आपका वह समय यदि निर्धारित हो जाता है किसी भी क्रिया के लिए, आपके अंदर एक पॉजिटिविटी आ जाती है। वह समय आपको समय को इंतजार नहीं करवाना चाहिए। आप जिस भी कार्य के लिए समय पे लगातार वो कार्य करते हैं, जब भी वो कार्य करते हैं उसी समय पे करते हैं, आपका वह समय बन जाता है और आपका वो समय इंतजार करता है उस क्रिया के लिए। इसलिए जो मैं आज इस वीडियो में आपको बातें बताने वाली हूँ, जानकारियां देने वाली हूँ, साथ ही इतना सटीक उपाय, इतना अचूक उपाय जिसे आप कर लेते हैं तो आपकी जिंदगी अवश्य बदल जाएगी, चमत्कार हो जाएगा। बहुत ही सरल सा उपाय है। आप इसके लिए आपको पूरा वीडियो देखना होगा शुरू से अंत तक। अच्छा लगे तो लाइक करें। यदि मेरे चैनल पर नए हैं, पहली बार मेरी आवाज़ सुन रहे हैं तो अवश्य सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि बहुत ही अच्छी अच्छी और आपके लिए बहुत ही आवश्यक जानकारियाँ इसी चैनल से प्राप्त होती है। दोस्तों, आज मैं जो बताने वाली हूँ बहुत ही आपके लिए अमूल्य जानकारी है। जैसे आपने आज सुबह नौ बजे स्नान किया और साढ़े नौ बजे पूजन किया, यदि कल भी उसी समय आप स्नान करके पूजन करते हैं, उसका एक विशेष फल प्राप्त होता है। साथ ही कोई भी चीज़ का आप नियम लेते हैं, जैसे आप पीपल में के वृक्ष में जल चढ़ा रहे हैं, शनिवार की शनिवार चढ़ा रहे हैं, आप यदि नियमित करते हैं, नियम से करते हैं, ऐसा नहीं कि आज एक शनिवार चढ़ाया, दूसरे शनिवार छोड़ दिया, तीसरे शनिवार फिर चढ़ा लिया, आपको वो प्रतिफल इतना अच्छा नहीं मिल पाता। यदि आप शिवालय रोज जा रहे हैं या सोमवार की सोमवार जा रहे हैं, जिस जैसे भी आप एक संकल्प लेके आप जो कार्य करते हैं, ऐसा कहा जाता है, शायद आप जानते ही होंगे कि जब भी हम बड़ी कोई पूजन करें या कोई व्रत करें, जैसे एकादशी, प्रदोष, तो हमें संकल्प छोड़ना चाहिए। क्यों कहा जाता है? क्योंकि संकल्प छोड़ने से वह सीधा-सीधा प्रभु को पहुंचता है। इसलिए आप नियम बन गया आपका, आपने करा वो व्रत, आपने उसको वेरीफाई कर दिया। आप इसलिए कोई भी कार्य करते हैं, आप कंटिन्यूटी में करते हैं, कोई नियम बनाते हैं, जो नियम बनता है वो आपके लिए ज़्यादा फलदायी होता है।
आप जैसे शिवालय में जल चढ़ाना चाहते हैं या बेलपत्र के नीचे जल चढ़ाना चाहते हैं, आप पीपल के वृक्ष के नीचे जल चढ़ाना चाहते हैं, जो भी आप करते हैं, यदि नियमित करते हैं, उसका एक विशेष फल की प्राप्ति होती है। साथ ही ये भी आप सभी जानते होंगे कि भोलेनाथ को जो भी चीज़ समर्पित की जाती है, चाहे बेलपत्ती हो, चाहे शमी पत्र हो, बहुत जो हमें बिना पैसे मिलती है, इसका कोई दाम नहीं चुकाना होता। लेकिन यदि हम जब इसकी समर्पित करते हैं तो आप मान कर चलिए कि हमें उसके बदले में क्या प्राप्त होता है, उसका वर्णन कर ही नहीं सकते। हम जिस चीज़ की कामना से भोलेनाथ के समक्ष जाते हैं, हमारी वो कामना अवश्य पूर्ण होती है। और भोलेनाथ एक ऐसे देव हैं, देव क्या महादेव हैं, कि जो बदकिस्मत को भी सौभाग्य में बदल देते हैं। उन्हें ऐसा किसी व्यक्ति से नहीं है कि ये पापी है, इसको ये नहीं देना, या ये पुण्याई है, इसको ये देना है। वह सभी अपने भक्तों के लिए एक जैसी आशीर्वाद रखते हैं। आप यदि धन लक्ष्मी के लिए बहुत परेशान हैं, यदि आपके पास पैसा नहीं टिकता, तो आज जो उपाय बताने जा रही हूँ, अक्षत अक्षत भोलेनाथ को समर्पित होते हैं, सभी जानते हैं। लेकिन धान, जिसके, जिस चावल के ऊपर छिलके होते हैं, उसे धान कहा जाता है, ये तो सभी जानते हैं। यदि आपको धान मिल जाए, आप धान को अच्छे तरीके से बीन लीजिए, उसमें कचरा कंकड़ नहीं होना चाहिए, साथ ही वह साबुत होने चाहिए, टूटे फूटे नहीं होने चाहिए। आप भोलेनाथ को नियम बनाएं, सोमवार के सोमवार या ग्यारह दिन आप आसानी से मिल सके तो इस धान को जितने भी पांच दाने, ग्यारह दाने, एक मुट्ठी आप भोलेनाथ को समर्पित कीजिए। अतः भंडार भर जाएगा माँ लक्ष्मी का, क्योंकि भोलेनाथ को अक्षत वैसे ही प्रिय हैं। और जब आप धान चढ़ाते हैं, धान समर्पित करते हैं, उसका एक विशेष फल प्राप्त होता है। आप जो भी चढ़ाना चाहते हैं, घी चढ़ाते हैं, शहद चढ़ाते हैं, दूध चढ़ाते हैं, दही चढ़ाते हैं, सभी का एक आपको प्रतिफल मिलता है। आज मैं एक और बात बताने वाली हूँ, क्योंकि महाशिवरात्रि नज़दीक है, महाशिवरात्रि आने वाली है और आज के समय में महादेव की कृपा से कोई भी वंचित नहीं है और महादेव की भोलेपन से भी कोई वंचित नहीं है। जो भी चीज़ आप श्रद्धा से समर्पित करते हैं, लेकिन आज जो मैं बताने जा रही हूँ वो बिल्कुल एक अलग और बहुत ही महत्वपूर्ण बात है। जब भी आप भोलेनाथ को कुछ भी समर्पित करते हैं, जैसे घी, शहद, चंदन जब भी समर्पित करते हैं या कुछ नहीं भी समर्पित करते हैं, सिर्फ जल ही चढ़ा रहे हैं, जो माँ पार्वती का हस्त कमल है और जहाँ से शिवलिंग रखा हुआ है, उस ज्वाइंट पर आप सिर्फ एक अपनी उंगली फेर दें। जो भी मनोकामना है, जो भी आपकी कामना है, बस दिल से वो कामना करके आप उस जगह पर पूरी गोलाई में एक उंगली फेर दें। यदि आपने घी समर्पित किया है तो घी लगाकर, यदि शहद समर्पित कर रहे हैं तो शहद लगाकर, यदि आप दही समर्पित कर रहे हैं तो दही लगाकर, जो भी आपके हाथ में चंदन समर्पित कर रहे हैं तो चंदन लगाकर। यदि नहीं कुछ आपने समर्पित किया है तो ऐसे ही खाली उंगली आप समर्पित कर लें और अपने मन की इच्छा भोलेनाथ के समक्ष रखें। आप देखना कैसे आपकी इच्छा पूरी होती है। और यदि किसी विशेष दिनों में, जैसे सोमवार का दिन हुआ, प्रदोष का दिन हुआ, शिवरात्रि का दिन हुआ, यदि इत्र इत्र आप थोड़ा सा अपनी उंगली में लगाकर यदि उस स्थान पर जो पार्वती का हस्त कमल है और जिस पर शिवलिंग रखा हुआ है वो हिस्से पर, उस गोलाई पर यदि आप थोड़ा सा इत्र लगाकर गोलाई में लपेट लपेट कर और अपनी कामना कर लेते हैं, आप मान कर चलिए बहुत कम समय में हो सकता है कि शायद 24 घंटे भी पूरे ना हो और आपकी मनोकामना पूरी हो जाए। बस इतना है कि मनोकामना पूरी होने वाली होना चाहिए। आप किसी स्वार्थ सिद्धि में वह कार्य ना करेंगे तो ही आपकी वह इच्छा पूरी होगी। आप कर कर देखें। और साथ में विश्वास और श्रद्धा का होना बहुत जरूरी है। आप कोई भी कार्य यदि विश्वास के साथ करते हैं तो आपके अंदर की जो तरंगें उठती हैं वह भोलेनाथ के साथ मिलकर भोलेनाथ की इच्छा बन जाती है, भोलेनाथ की कृपा बन जाती है। इसलिए दोस्तों, आप अवश्य भोलेनाथ की कृपा पर विश्वास कर कर ये कार्य अवश्य करें, ये उपाय अवश्य करें। आप सभी को महाशिवरात्रि की ढेर सारी बधाइयाँ। आप पर और आपके पूरे परिवार पर भोलेनाथ की कृपा यूं ही बनी रहे। ओम नमः शिवाय।